Jammu में ठंड का प्रकोप लगातार जारी है और जो मौसम विभाग की तरफ से रिपोर्ट है, कल यानी कि कल का जो टेम्परेचर था रात का, वो अब तक के सीज़न का सबसे लोएस्ट टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है। 2.5 डिग्री सेल्सियस रात का टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया Jammu का। लगातार यहाँ पर सर्दी का प्रकोप जारी है और सर्दी जो है जिस तरह से धुंध और कोहरा छाया हुआ है, उससे टेम्परेचर में लगातार कमी आती जा रही है और कोई भी पिछले काफ़ी दिनों से यहाँ पर टेम्परेचर में कोई सुधार नहीं हुआ है, जिसका सीधे कारण है कि जिस तरह से कोहरा छाया हुआ है उस वजह के कारण लगातार टेम्परेचर नीचे गिरता जा रहा है। और वहीं पर अगर श्रीनगर की बात करें तो श्रीनगर का टेम्परेचर Jammu के पॉइंट ऑफ व्यू से जो दिन का टेम्परेचर वो ज़्यादा था और जो श्रीनगर का टेम्परेचर था वो 6 डिग्री जो था कम रहा Jammu का टेम्परेचर श्रीनगर के टेम्परेचर से। पूरी जानकारी अभी हम आपको देंगे, जिसकी वजह से काफ़ी जो यातायात है वो भी अफेक्टेड रहा है, चाहे ट्रेन हो या फ्लाइट्स हों वो कहीं अफेक्टेड रही हैं। Jammu का जो नाइट टेम्परेचर है वो 2.5 यानी ढाई टेम्परेचर जो है 2.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया रात रविवार रात को, और वहीं पर लोएस्ट जो है सीज़न का ये अभी तक का टेम्परेचर था, क्योंकि उससे पहले शनिवार का टेम्परेचर 4.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था। नाइट टेम्परेचर सबसे लोएस्ट टेम्परेचर था, लेकिन कल का टेम्परेचर उससे भी ज़्यादा लोएस्ट था 2.5 डिग्री सेल्सियस। ये जानकारी जो है मौसम विभाग की तरफ से दी गई है। वहीं पर आज श्रीनगर का जो मैक्सिमम टेम्परेचर दिन का रहा वो 14.6 यानी 14.6 टेम्परेचर रहा। अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Jammu और श्रीनगर का जो टेम्परेचर में कितना डिफरेंस रहा। दिन के टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो 6 डिग्री टेम्परेचर जो है वो कम रहा है Jammu का श्रीनगर के मुकाबले, तो छः six point one degree colder than Srinagar. ये आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि दिन का समय कितना यहाँ पर ठंड रहती है श्रीनगर के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि वहाँ के अगर टेम्परेचर की हम तुलना करें तो ये जो पूरा ये कारण है जो लगातार इस तरह से ठंड बढ़ती जा रही है, जो कोहरा छाया हुआ है, जिस तरह से धुंध लगातार छाई हुई है, काफ़ी दिनों से यहाँ पर सूरज की रोशनी नहीं आई, जिस वजह के कारण ठंड का जो मौसम है लगातार बना हुआ और पारा भी जो है लुढ़कता जा रहा है। ये कुछ कारण हैं जिस वजह से Jammu में लगातार जो है ठंड अभी भी जारी है, जो कि मौसम विभाग की तरफ से बताया गया है कि ये कुछ दिन और इस तरह का अभी हालत रहेगी।
क्योंकि kashmir की अगर हम बात करें तो दिन का टेम्परेचर वहाँ पर ज़्यादा होने के कारण ये है कि वहाँ के कई पार्ट्स हैं जो हिली एरियाज़ हैं, वहाँ पर सनशाइन है, सूरज वहाँ पे निकला हुआ है, जिस वजह से दिन का टेम्परेचर वहाँ पर ज़्यादा रहता है, गर्म रहता है। ये कुछ कारण है जिस वजह से अगर हम तुलना करते हैं कि jammu और श्रीनगर के टेम्परेचर की या kashmir के और इलाकों के टेम्परेचर की, तो ज़्यादा रहने का यही वजह है कि वहाँ पर धूप निकली हुई है, जिस कारण दिन का टेम्परेचर वहाँ पर ज़्यादा रहता है। हालांकि जब रात की बात करें तो रात के समय वहाँ का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा गिर जाता है। jammu से भी ज़्यादा, वो माइनस में भी कई इलाकों में जो है वहाँ पर टेम्परेचर इस समय रिकॉर्ड किए गए हैं। और कटरा में अगर बात करें तो कटरा का ज़्यादा टेम्परेचर रहा दिन का 19.3 यानी कि 19.3 डिग्री सेल्सियस दिन का टेम्परेचर रहा और मिनिमम 5.4। यहीं से एक आइडिया लगाया सक-, जा सकता है कि कटरा, वहाँ पर पहाड़ी इलाका होने के बावजूद भी jammu जो है ज़्यादा ठंड यहाँ पर ऑब्जर्व की जा रही है। और भद्रवाह का टेम्परेचर दिन का 17.4 और मिनिमम 1.1 जो है डिग्री टेम्परेचर वहाँ पर रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह और जो अन्य हिली एरियाज़ हैं, अगर jammu संभाग में हम देखें तो बहुत ही कम टेम्परेचर रात का देखा गया है, लेकिन दिन का टेम्परेचर वहाँ पर ठीक रहा। जैसे कि आपको जानकारी हमने दी कि जो हिली एरियाज़ हैं वहाँ पर सनशाइन वहाँ पर हो रही है, सूरज वहाँ निकले हुए हैं, जिस वजह से दिन का टेम्परेचर वहाँ पर ज़्यादा है। इसी तरह jammu के साथ लगते हुए जो दूसरी स्टेट्स हैं, राज्य हैं, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, वहाँ पर भी लगातार कोहरा और जो धुंध है वो छाई हुई है, जिस वजह से काफ़ी पुअर विजिबिलिटी है। और इस पुअर विजिबिलिटी के कारण जो यातायात है वो भी काफ़ी अफेक्टेड रहा है। चाहे ट्रेन की बात करें या फ़्लाइट्स की बात हो, ये काफ़ी अफेक्टेड रही हैं। कई ट्रेन को कैंसिल कर देना पड़ा और कई फ़्लाइट्स भी जो हैं वो कैंसिल रही हैं, और जिस वजह के कारण जो है अभी काफ़ी अफेक्टेड रहा है ये ट्रांसपोर्ट, विशेषकर ट्रेन और फ़्लाइट का। आ, लेकिन लगातार अभी ये सिचुएशन ऐसी बनी रहेगी। ये मौसम विभाग का कहना है कि सर्दियों का मौसम अभी तक रहेगा, आ, जिस तरह से धुंध का आ, लगातार बनी हुई है और टेम्परेचर कम रहेंगे jammu के, इसलिए ज़्यादा एहतियात बरतने की ज़रूरत है लोगों को, ताकि किसी तरह भी जो है कोई ऐसी ज़्यादा ठंड में जो है बीमार होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। इसलिए काफ़ी हिदायत भी दी गई, एडवाइजरी भी दी गई है कि इसमें अपना प्रिकॉशन रखें, ध्यान रखें। लेकिन फ़िलहाल jammu में कुछ दिनों तक अभी ये हालात बने रहेंगे।